बहुत ही चिंता जनक कुछ खबरे सामने आ रही हैं और उसी संदर्ब में आप लोगों से बात करना भी जरूरी है और आपको बताना भी जरूरी है कि हम लोग क्या कर रहे हैं निरंकुष शासन और घमंडी राजा क्या करता है इसका सबसे बड़ा उदाहरण भारतिय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी और अमित्ष शाह है कोई बढ़के राजा नहीं है आप अगर आप कुछ गलत करिएगा अगर आप कुछ गलत कहिएगा अगर आप कुछ दुस्प्रचार करिएगा तो आपके खिलाफ आक्शन होगा आप लगातार जूट बोल रहे हैं कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो पर 48 पेज का मैनिफेस्टो 15,329 शब्द एक शब्द ऐसा नहीं जिसके बारे में आप जूट बोल रहे हैं और आपका कोई विडियो जो तथाकतित रूप से आपके अनुसार कोई काट छाट के चला रहा है उस पे आप लोगों के गिरफतारी कर रहे हैं यह देश डरने वाला नहीं है ना आपकी गीदर धंकियों से डरने वाला है यह देश हिसाब लेगा और गिन गिन कर हिसाब लेगा हर उस बेरोजगारी का हिसाब लेगा जो आपके चलते हुई है उस कमर तोड महंगाई का हिसाब लेगा जिसमें एक रोटी कम कहानी पड़ लेंगे जिनको करोना काल में आपने तरब तरब के दम तोड़ने पर मजबूर किया, वो महिनाएं हिसाब लेंगी जिनके अपराधियों के साथ अब हमेशा खळे होते हैं। चाहे वो करनाठका हो या गुजरात हो या उत्तर प्रदेश हो वो किसान हिसाब लेंगे जिन 700 किसानों की शहादत हुई उनके परिवार हिसाब लेंगे वो लोग हिसाब लेंगे जिनको अन दाता अन पहुंचाता है थाली में वो श्रमिक हिसाब लेंगे जिनको आपने हजारों मील पैदल चलचलाती धूप में भफोले और छाले लिए पैदल चलवाया तो कोई डरने वाला आप से नहीं है असम की पुलिस कहीं गिरफ्तारी कर रही है कहीं उत्तर प्रदेश की पुलिस गिरफ्तारी कर रही है कि तमाशा क्या बना रखा है